नमस्कार दर्शको बंधन समाचार में मैं हूँ आपके साथ रिच्छा वर्मा खबर चलाबिशनौर से है जहां से हम आपको दिखाते हैं हमारे संभादाता तुशा वर्मा की खास्ट पोर्ट बिशनौर में आज रास्टे किसान मर्दू सगठन के बैना तले हसारों किसानों ने अपनी समस्याओं को लेकर दिला मुख्याला पर जोर्दार धन्ना प्रेदर्शन किया किसान कलक्टर पहुँच कर धन्ने पर बैठ गए इस दोरां सगठन के रास्टे अध्यक्ष सरदार वियम सिंग भी किसानों की बीच पहुँचे किसानों ने विभिन मुद्दो को लेकर अधिकारियों के खिलाफ नारिबाजी की बापंचारत में मौझूद सरदार वियम सिंग ने कहा कि बिस्णोर के कारा करताओं ने अपनी मांगे अधिकारियों के सामने रखी थी लेकिन अधिकारी ने उनकी बाते नहीं मानी उन्होंने कहा कि आज हम अधिकारें से दोबारा बात करेंगे अगले समय में करने के मुल्य को पांसो रुपेर प्रतीकुंटल तक पहुचाने का संकर्प ले रहे हैं ज़िए किसी को यह मन्जूर नहीं है तो हम अपनी बात सरकार बना कर इसे हासिल करेंगे उन्होंने कहा कि अगर उनकी मांगे नहीं मानेंगे तो वे आगी भी संखाष जादी रखेंगे कहेंगे दो देखने की बात है जहां तक मैने अभी अपना कहा है आप में सुना होगा इनका जोश देखके के दो तीन किलोमीटर की तो ट्रेक्टे ट्रॉलियां थी उतने ही लोग से आपने देखा है इनका जोश देखके मैंने का है एक नारा लगाया थैंने अगली बात चास्व पार गन्ने का रेक हमने का नहीं तुम लोगों ने बहुत मेहनत की है नगीना में भी दिताया है और तुम लोगों ने अभी जो काम किया है बहुत बड़ा काम किया है पूरा का पूरा आपने विद्नौर शहर को घेर लिया किसम से तो आपको जो है एक हम देतें तौफा देंगे एक नारा आपको देंगे अगली बार गन्य का रेक पांसौ पार दोहजा सत्याइस में पांसौ पार हम लेंगे जिसको देना है तो सामने आए वनना अपनी सरकार बना के किसान अपने आप पांसौ का रेक लेगा परस्वा भी कोट के अंदर लगा है मुकर्मा और इसी के साथ जुड़रा है बंधन समाचार के साथ